साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। तो जैसा कि आपको पता है कि आपका आईसीएमआर जेआरएफ का आंसर की आ गया था, उसकी रिस्पॉन्स शीट आ गई है, आपने अपने नंबर कैलकुलेट कर लिए होंगे। कुछ क्वेश्चंस पेपर के डिस्कशन हमने कर लिए हैं, खासतौर से हमने बायोकेमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी और सेक्शन बी के जो क्वेश्चंस थे वो हमने देख लिए हैं। बाकी माइक्रोबायोलॉजी एंड माइक्रो बायोलॉजिकल साइंस के जो है वो आपको एक दो दिन में जो है उनके भी क्वेश्चन पेपर का जो सोल्यूशन होगा वो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर जो ये पर्टिकुलर वीडियो होने वाला है वो आपके Expected Cut-off पे होने वाला है कि क्या आपकी Expected Cut-off हो सकती है, क्योंकि बहुत ही एक तरीके का, जिस तरीके से आपका एक नॉर्मल icmr jrf का एग्जाम होता था ये उस तरीके से नहीं रहा। बहुत सारे ऐसे फीडबैक्स मिले और क्वेश्चन पेपर को देखने के बाद जो लग रहा है कि चीजें एज नॉर्मल नहीं होने वाली हैं। तो आपके लिए भी जानना आवश्यक है कि पर्टिकुलर आपका सिलेक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है, या क्योंकि आपके पास और भी ऑप्शन है, जैसे एक दस पंद्रह बीस दिन बाद पच्चीस दिन बाद हो सकता है कि आपका सीएसआईआर का वापस से नोटिफिकेशन एक्टिव हो जाए और दिसंबर में तो एग्जाम होना ही है ताकि आप उनके लिए तैयारी कर सके। और पर्टिकुलर आप यहाँ पे कहाँ तक फिट बैठ रहे हैं, नहीं बैठ रहे हैं, जो मेरा अपना एक्सपीरियंस है उसके अकॉर्डिंग पे क्या पॉसिबिलिटीज यहाँ पे बन रही है, तो उन सब चीजों को हम यहाँ पे कवर करेंगे और खास तौर से हम यहाँ पे Expected Cut-off की चर्चा करने वाले हैं। अब चूंकि आपको पता है कि कोई भी चीज की बात जो होती है वो हवा में नहीं होती है कि Expected Cut-off का वीडियो मैंने डालना शुरू किया और मैं सीधा बता दूं कि इतना नंबर होगा, इतना नंबर होगा, ठीक है। उसके पीछे भी कुछ अपने वैलिड रीजंस होते हैं, कुछ जस्टिफिकेशंस होता है, कुछ डेटा होता है, तो उनको आकलन करते हुए मैं आपको Expected Cut-off की तरफ लेकर चलूंगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि लास्ट में जाकर आप वीडियो देखेंगे, मतलब एकदम से कट ऑफ का सेक्शन देखेंगे तो आपको शायद हो सकता है आप उससे असहमत हो, लेकिन अगर आप पूरा वीडियो देखकर जाएंगे तो आप जरूर उस बात से सहमत होंगे जो मैं यहाँ पे प्रेडिक्ट करने वाला हूँ। तो बहुत ध्यान से पूरे एक एक लाइन को सुनिएगा और एक एक वीडियो मतलब पर्टिकुलर चीज को बहुत ही अच्छे तरीके से समझते हुए देखिएगा। तो सबसे पहले आपको पता है ये एग्जाम डीएचआर ने कंडक्ट कराया। इस पर्टिकुलर एग्जाम की जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली बात है कि जो आपको पीएचडी आपको करने को मिलेगा वो जो लगभग, जो कि उन्होंने पूरे अपने बुकलेट में दिया था कि आपको लगभग 500 फेलोशिप देने वाले हैं। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है क्योंकि अभी तक आईसीएमआर के एग्जाम में केवल 150 फेलोशिप होती थी। लास्ट ईयर ये नंबर इंक्रीज होके 300 तक पहुंचा है और अब इन्होंने 500 फेलोशिप कर दी है, जिसमें से कुछ डिस्क्रिमिनेशन भी था कि आपके कुछ स्टूडेंट, कुछ जो फेलोशिप के स्टूडेंट्स होंगे वो आपके भारत में किसी भी इंस्टीट्यूट में पीएचडी कर सकते हैं, यूनिवर्सिटी में कर सकते हैं, और बाकी जो नीचे वाले बच्चे होंगे वो आपके एसीएसआईआर से एफिलिएटेड में पीएचडी कर सकते हैं। बट कुछ भी कहीं भी करें, बट टोटल अमाउंट इतना है कि आपको 500 फेलोशिप आपको दिया जा रहा है। पेपर के पैटर्न में जो बदलाव हुआ वो आपको पता है कि आपको इतने सारे एग्जाम्स में मतलब आप सेक्शन सी के लिए चूज कर सकते थे। अब यहाँ पे मैं इसी समय आपको डिस्कस करना चाहूंगा कि आप मुझे कैसा लगा कि क्वेश्चन पेपर का लेवल क्या था, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि क्वेश्चन पेपर का लेवल कैसा था। तो टेक्निकली जैसे आपको पता है कि हम लाइफ साइंस को डील करते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चन पेपर तो मैंने नहीं देखा, लेकिन जो इंपॉर्टेंट था जैसे बायोकेमिस्ट्री था, बायोटेक्नोलॉजी था, बायोलॉजिकल साइंस था और माइक्रोबायोलॉजी। ये चार में बहुत सारे बच्चे थे, तो मैं इनकी ही चर्चा करते हुए स्टार्ट करूंगा। तो मुझे जो पेपर जो मुझे देखकर लगा कि पहली बात तो जैसा आता था आईसीएमआर का वैसा नहीं था, स्ट्रेट फॉरवर्ड ऐसे क्वेश्चंस नहीं थे कि आप एक बार में बना ले जाओगे, बट फिर भी जो उनका एक अपना क्राइटेरिया था कि आपको हमारा एग्जाम क्वालिफाई करना है, जो उनके बुकलेट में डीएचआर की वेबसाइट पे अभी मैं उसको भी आपको दिखाऊंगा विद प्रॉपर जस्टिफिकेशन, उतना उन्होंने दिया कि आप इस एग्जाम में जो भी उन्होंने कंडक्ट कराया, अब आप चूंकि सेक्शन ए में उलझ जाओ या उसके चक्कर में आप अपना टाइम बर्बाद कर लो या कुछ भी कह लो, ठीक है, वो उनकी जिम्मेदारी नहीं है। लेकिन अगर आप अपने बायोलॉजी पे फोकस होते, जैसा मैं आपको बार-बार बता भी रहा था, तो 80 नंबर का जो पेपर था, मतलब आपका सेक्शन बी जो था वहां से 40 क्वेश्चन और सेक्शन बी से भी आप लगभग 35 क्वेश्चन अगर मान लीजिए, सेक्शन सी से भी आप हर सेक्शन में, चाहे वो कोई भी एग्जाम रहा हो, माइक्रोबायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी या बायोलॉजिकल साइंस, इतने क्वेश्चन आप अपने बायोलॉजी पार्ट से उठा सकते थे। और अगर मैं थोड़ा सा अगर मैं मार्जिनल लेके चलूं कि जो आप अगर दो चार पांच क्वेश्चन जो थे वो अगर आप सेक्शन ए से भी कर देंगे तो लगभग 80 नंबर का पेपर इन्होंने ऐसा सेट किया था कि जो आप कर सकते थे एक अच्छी तैयारी के साथ। अब ये नहीं है कि दो मतलब चार दिन पढ़े हैं और जाके चले गए आईसीएमआर का पेपर देने, ऐसा नहीं है। जो बच्चे हमारे प्रॉपर तरीके से कंटेंट को फॉलो किए थे, जो एक तरीके से लगे हुए थे डीबीटी के टाइम से, जिन्होंने पूरे वीडियोस देखे थे, उनके लिए टेक्निकली जो था वो 80 नंबर का पेपर आराम से करने वाला था, जो कि एक मार्जिनल कट ऑफ के लिए जिन्होंने निर्धारित किया है कि आपको 50% नंबर लाने हैं, वो उसके आसपास हो जाता है। अब क्वेश्चन पेपर की अगर मैं लेवल की बात करूं तो ये जो पैटर्न है इनका, मुझे ये मेरा अपना ओपिनियन है कि इस तरीके से बहुत अनफेयर होने वाला है बच्चों के साथ, क्योंकि अगर आप सीएसआईआर की बात करते हैं तो वहां दो शिफ्ट में जब पेपर होता है तो वो नंबर को क्या करते हैं, नॉर्मलाइज करते हैं। अब यहाँ पर क्या सीन होने वाला है कि आप जो सेक्शन सी के 50 क्वेश्चन आप दे रहे हैं वो किसी भी मतलब व्यक्ति के लिए या किसी भी इंसान के लिए नहीं आसान है कि वो 8 क्वेश्चन पेपर अगर आपको बनाने हैं जो यहाँ पे आपको मेंशन है और आपके सारे जो डिफिकल्टी लेवल है वो एक जैसे हों, कहीं ना कहीं तो ऊपर नीचे होगा। अब या तो इनको ये करना चाहिए, हालांकि अब ये पर्टिकुलर जब रिजल्ट आएगा तभी पता चलेगा, मतलब इसका दो सबसे अच्छा तरीका है कि या तो आप नॉर्मलाइज कर दीजिए और या तो फिर मुझे लगता है कि पर्टिकुलर सीट डिवाइड कर दीजिए कि जो माइक्रोबायोलॉजी में हम 100 फेलोशिप देंगे, बायोकेमिस्ट्री में हम 100 फेलोशिप देंगे, तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा ज्यादा जजमेंटल होगा, क्योंकि जो अभी जो क्वेश्चन पेपर का जो लेवल मुझे लगा है, मुझे इन चारों पेपर में मुझे बायोटेक्नोलॉजी का जो पेपर था वो मुझे कंपैरेटिवली कह सकते हैं कि मैं आसान वर्ड नहीं कहूंगा, लेकिन कंपैरेटिवली बहुत अच्छा पेपर था कि जो एक मतलब जो हम जिस पैटर्न पे तैयारी करते हैं, जिस पैटर्न पे हम अपनी पढ़ाई करते हैं, उसमें बहुत सारे क्वेश्चन जो थे वो बायोटेक्नोलॉजी में मिल रहे थे, ठीक है। तो मुझे लगता है कि अगर ये पर्टिकुलर मान लो कि अब ऐसा तो कोई डिस्क्रिमिनेशन है नहीं कि भैया जो फेलोशिप देंगे वो उनको सभी से छांटना है। मान लो कि बायोटेक वाले बच्चे ही बाजी मार ले गए, बात समझ में आ रही है कि मैं क्या कहने का प्रयास कर रहा हूँ? तो ये एक जो पर्टिकुलर चीजें हैं वो मतलब किस तरीके से कहानी में ये मोड़ लाएंगी वो तो जब रिजल्ट फाइनल आएगा और बच्चों के जो फीडबैक मिलेंगे कि कौन से एरिया के स्टूडेंट ज्यादा क्वालिफाई किए हैं तभी क्लियर होगा। बट फिर भी बायोटेक्नोलॉजी जिन बच्चों ने सेलेक्ट किया था उनके पेपर आसानी के साथ उन्होंने 80 नंबर का पेपर जो है वो आसानी से कर लिया है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे जो मेरे सुनने में भी आए कि 70-75 जो बायोटेक वाले बच्चे हैं वो कर लिए हैं। लेकिन ये जो सिनेरियो हुआ है जो बच्चों ने बायोकेमिस्ट्री चूज किया था उनके साथ तो बिल्कुल नहीं हुआ है, क्योंकि बायोकेमिस्ट्री का जो क्वेश्चंस थे वो थोड़े ऑड इवन थे, जैसा कि मतलब टेक्निकली इनको देना चाहिए। बायोलॉजिकल साइंस में भी ये बहुत ज्यादा मतलब अंदर घुसते चले गए हैं। तो आ, मतलब टेक्निकली देखा जाए तो मैं कहूंगा कि चारों सब्जेक्ट और माइक्रोबायोलॉजी में तो जैसा आपको पता ही है कि इंसेक्ट और आर्थ्रोपोडा, वायरोलॉजी में बहुत ज्यादा मतलब घुस गए। जिस तरीके से कहा जाए कि आपने पर्टिकुलर माइक्रोबायोलॉजी कर रहे हो तो सबको क्वेश्चन पूछो, बायोकेमिस्ट्री कर रहे हैं तो आप अच्छे तरीके से बायोकेमिस्ट्री के क्वेश्चंस वहां पे डालिए। लेकिन इस तरीके से ना उन्होंने अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पेपर डिजाइन किया है और जो मन में आया है जिस सेक्शन में उठा के दे दिया है, जो साफ शब्दों में मैं बताऊं तो मुझे लगता है कि अगर मैं कंफर्टेबली बात करता हूं तो मुझे बायोटेक्नोलॉजी का पेपर ज्यादा अच्छा लगा। मतलब इजी तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन जो बच्चों ने एक डिसेंट पैटर्न पे तैयारी किया है उनको बायोटेक आसान लगा होगा, ठीक है। बाकी तीनों पेपर को इन्होंने बैलेंस जरूर किया है, मतलब थोड़ा बहुत मैं कहूंगा कि मतलब डिफिकल्टी लेवल मतलब था, ऐसा नहीं है कि कोई एक पेपर आप कह लीजिए कि बहुत आसान था कि आप सेक्शन सी में 50 के 50 कर देंगे, ये वाला क्वेश्चन पेपर तो नहीं था। अब यहाँ तक बात क्लियर हो गई जो मैंने डिफिकल्टी लेवल बता दिया, जिसके बेसिस पे अभी हम आगे कट ऑफ की चर्चा करेंगे। इसके बाद ये जो पर्टिकुलर जो मैंने आपको व्हाट्सएप पे भी शेयर किया, जो कि बहुत सारे बच्चे बात कर रहे थे कि जो आईसीएमआर का जो एनटीए ने जो बुकलेट दिया है आपको इंफॉर्मेशन बुलेटिन, वहां पे कहीं नहीं मेंशन है कि आपका जो क्वालिफाइंग मार्क्स है वो आपका 50% इस एंट्रेंस में होना चाहिए, जो कि आपके जनरल ईडब्ल्यूएस और सबके लिए था, और 45% आपके एससी एसटी के लिए था। लेकिन चूंकि आपको पता है कि ये एग्जाम डीएचआर ने कंडक्ट कराया है, तो जब आप उनकी गाइडलाइंस को जब आप पढ़ते हैं, जो कि ये अमेंडमेंट हो रहा है 23 अगस्त 2024 से, और यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर एग्जाम है बायोमेडिकल रिसर्च, तो यहाँ पे इन्होंने ब्रेट का जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है, और जिसको मैं मानता हूं कि सोच समझ के यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया है कि आपका 50% जो मार्क्स है वो जनरल ई डब्ल्यू ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए है और 45% आपके एससी एससी कैटेगरी के लिए है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो आपके 60% एलिजिबल कैंडिडेट्स होंगे उनको कहीं पर भी वो पीएचडी इनरोल करा सकते हैं और रिमेनिंग 40% जो होंगे वो आपके एसीएसआईआर में करा सकते हैं।
दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, बहुत सारे बच्चे ऐसे बोल रहे थे या चर्चाएं हो रही थी कि पता नहीं ये रूल लागू होगा कि नहीं लागू होगा, बट ये रूल आईसीएमआर के एग्जाम में है, लास्ट ईयर तक भी ये रूल्स फॉलो हुए हैं। इसका जो प्रूफ है वो ये है, अगर आप इनके आईसीएमआर की वेबसाइट पे जाते हैं तो जब आप सिलेक्शन प्रोसेस में जाएंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि आपका जो फाइनल रिजल्ट जो बेस्ड होता है वो आपके aggregate 55% marks obtained in the both the section for the general and general के लिए था, ठीक है, 55% मार्क्स एंड ओबीसी जनरल और ओबीसी के लिए था और 50% आपके एससी एसटी के लिए था। ये आपको आईसीएमआर की वेबसाइट पे मिलेगा। 2021 में इन्होंने क्या किया है, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया है जिसमें इन्होंने ओबीसी को भी कर दिया कि भैया आपका क्वालिफाइंग मार्क जो है वो हम 50% कर दे रहे हैं rather than 55% in the entrance exam. तो इसको दिखाने का मेरा मतलब ये है बेटा कि पर्टिकुलर ये रूल तो आईसीएमआर फॉलो करता था या इस पर्टिकुलर एग्जाम में फॉलो हुआ है, ठीक है। तो अब क्या करते हैं नहीं करते हैं वो तो बात की बात है, बट उन्होंने हो सकता है भाई एनटीए से एग्जाम कंडक्ट कराया, एनटीए को वो फाइल फॉरवर्ड हुई हो या हो सकता है मिस हो गया हो, तो वो चीजें हो सकती है क्योंकि एनटीए आपको सीट नहीं देगा, ठीक है। एनटीए का एक काम है केवल पेपर कंडक्ट कराना, तो इस बात को हमें कंसीडर करना चाहिए कि वहां पे 55% लिखा गया है तो 90% चांसेस है कि वो इस चीजों को जरूर फॉलो करेंगे, राइट। अब इसके क्रम में अगर मैं आगे बढ़ता हूँ, जैसा कि मैंने आपको एडमिट कार्ड के समय भी दिखाया था कि जो लास्ट ईयर की जो कट ऑफ थी उसमें बहुत बड़ा वेरिएशन देखने को मिला। जब रिजल्ट जो था वो आपका, जब ज्यादा बच्चे क्वालिफाई हुए, ऑब्वियस सी बात है कि जब आपके नंबर ऑफ सीट्स इंक्रीज होंगे तो जो आपका कट ऑफ होगा वो आपका डिक्रीज होगा। अगर आप देखना चाहें जो आपका जब 132 बच्चे क्वालिफाई कर रहे थे तब 61 कट ऑफ था, लेकिन जैसे ही आपके बच्चे बढ़े ये कट ऑफ 59 पे आ गया। और ये जो ओबीसी और इकोनॉमिकल की मैं बात करता हूं जो लास्ट इन्होंने 50% तक ले आए थे, उसमें देखिए ये 55 55 था, लेकिन ये लास्ट में 51 51 परसेंटेज तक ये आपकी कट ऑफ गई। तो कहने का मतलब ये है कि पर्टिकुलर ये जो एग्जाम है यहाँ पे अगर आप मतलब ऐसा इसका सीन है कि यहाँ पे जैसे ही नंबर ऑफ सीट्स इंक्रीज होती है, ठीक है, कट ऑफ जो है वो बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट आपको लास्ट ईयर ही देखने को मिली। और अगर आप आसपास भी देखेंगे तो बहुत सारे स्टूडेंट आईसीएमआर का एग्जाम नहीं देते हैं, ठीक है। और ये एक ऐसा एग्जाम है ना कि जिसमें 2 घंटे का एग्जाम होता है ना, तो बहुत फ्लुएंसी चाहिए होती है। कभी-कभी बहुत अच्छे-अच्छे स्टूडेंट्स होते हैं जिनका आईसीएमआर नहीं भी क्रैक हो पाता है, ठीक है। तो ये एक फैक्ट भी है, ठीक है। तो इसके लिए एक पर्टिकुलर अलग, अ, मतलब तरीके से अप्रोच करनी होती है इस एग्जाम को पर्टिकुलर क्वालिफाई करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं मेरा बताने का मकसद ये है कि चूंकि अभी आपके पास 500 फेलोशिप यहाँ पे ये देने वाले हैं, तो सोचिए कि कितना वेरिएशन आएगा। और ये पर्टिकुलर तब का था कि जब पेपर का पैटर्न अलग था और आपको 120 मिनट में आपको 125 क्वेश्चन ही करने थे, 25 क्वेश्चन आपको छोड़ देने होते थे सेक्शन बी में। लेकिन अभी तो आपको पूरा करने को दे दिया, जिसमें आपको समय भी नहीं मिला, आपको क्वेश्चन का लेवल जो था वो थोड़ा सा इन्होंने अपने पुराने पेपर की तुलना में हाई कर दिया, अगर मैं कहूँ सरल शब्दों में, ठीक है। इसके बाद अगर मैं एलिजिबल जो आपके नोटिफिकेशन आया था जिसमें रिस्पॉन्स शीट उन्होंने दिखाई थी, उसमें उन्होंने ये भी डेटा आपको मेंशन किया है कि जो ये पर्टिकुलर एग्जाम हुआ है इसमें लगभग 9000 स्टूडेंट जो है वो आपके अपीयर हुए हैं। तो अगर आप इसको सीएसआईआर या डीबीटी से नहीं कोरिलेट कर सकते हैं क्योंकि उनके कंपैरिजन में यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है वो आपके कम है। अगर आप सीएसआईआर की बात करते हैं तो वहाँ पे 50,000 स्टूडेंट जो होते हैं वो अपीयर होते हैं, ठीक है। तो ये जो एक डेटा है कि आपके आईसीएमआर का जो पर्टिकुलर चीजें हैं ना वो थोड़ा सा वेरी करता है किसी और एग्जाम के कंपेरिजन में, राइट। अब जो यहाँ पे कट ऑफ होने वाली है, पहला मेरा पॉइंट है, अगर आईसीएमआर अपने लेवल को, अपनी बात को मानता है डीएचआर और आईसीएमआर जो उन्होंने अपने बुकलेट में दिया है, तब तो भाई कोई चांस ही नहीं। जितना भी मुझे बच्चों से फीडबैक मिला और जो मुझे समझ में आया कि भैया अगर आ, मतलब किसी भी मतलब बायोकेमिस्ट्री वाले जो बैकग्राउंड के बच्चे थे उनके पैंसठ, सत्तर, साठ इस तरीके से मार्क्स जो हैं वो क्यूमुलेटिव मार्क्स जो हैं वो बन रहे हैं, 75 तो वो पहुंच ही नहीं रहे हैं। तो उस केस में जो आपकी फाइनल कट ऑफ होगी वो तो भाई मुझे लगता है कि जिस तरीके से कोई चांस ही नहीं है ना, कोई बच्चों ने तो स्कोर ज्यादा किया ही नहीं है। मान लो कि अगर मैं मान लेता हूं कि 100 बच्चे होंगे जो बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी होंगे जो अभी तक हमारे संपर्क में नहीं आए हैं, अगर मैं उनकी संख्या 100 मान लूं कि जो इस एग्जाम में बहुत जबरदस्त परफॉर्मेंस किए होंगे, ठीक है, तो हमें तो टॉपर से थोड़े ना लेना देना है, हमको तो कट ऑफ से लेना देना है ना कि लास्ट कट ऑफ कहाँ पे आके रुकेगी, समझ रहे हैं। तो मुझे लगता है अगर मैं 100 बच्चों को हटा दूं तो भी हमारे पास 400 फेलोशिप बच रही है, या मोर देन लगभग लगभग मेरे पास 300 फेलोशिप बच रही है कि जो नीचे वाले स्टूडेंट्स को मिलेगा, यानी कि जो आ, मतलब 75 के आसपास स्कोर जिन्होंने किया होगा। तो अगर ये अपने पुराने चीजों पे बने रहते तब तो मुझे लगता है कि वही वाली कट ऑफ पे सिमट जाएगा। 50% अगर आप स्कोर कर रहे हैं तो आप अपने आप को सेफ समझ लीजिए। जो मुझे लगता है मतलब जिस तरीके से उन्होंने दिया हुआ था कि 50% फॉर जनरल कैंडिडेट, ओबीसी वगैरह के लिए जो था, ठीक है, और 45% जो था वो आपके रिमेनिंग कैटेगरी के लिए था। लेकिन अगर पर्टिकुलर, जैसा कि मैं आपको एक चीज और भी बता दूं, जिस तरीके से आईसीएमआर और डीएचआर का कोलैबोरेशन हुआ है एसीएसआईआर के साथ, और जिस तरीके से उन्होंने लास्ट ईयर जो रिजल्ट था वो दोबारा डिक्लेयर किया, उसका एक मतलब ये भी था कि रिसर्च को प्रमोट करना। ये भी मैं आपको बहुत अंदर की बात बता रहा हूँ कि कहीं ना कहीं दिमाग में था कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे पीएचडी में एनरोल हो, ज्यादा से ज्यादा बच्चे जो हैं वो एसीएसआईआर में एनरोल हो। तो इस वजह से वहां पे उन्होंने रिजल्ट को, क्योंकि भाई ऑब्वियसली बात अगर आपको नंबर ऑफ फेलोशिप अगर आपने इंक्रीज किया था तो आप 2024 से अप्लाई कर देते, भाई आपने तो एक बार रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया था, आपने क्यों यहाँ पे किया दिसंबर में आके आपने वापस से रिजल्ट जो है डिक्लेयर किया? इसलिए किया क्योंकि इनको भी सरकार को दिखाना है, बाकी लोगों को दिखाना है कि भैया हमने रिसर्च में इतने सारे बच्चों को एब्सॉर्ब किया। बात समझने की कोशिश करिएगा। अगर ये चीजें होती हैं और वाकई में जिस तरीके से उन्होंने 2 घंटे के पेपर में वाहियात पेपर बना के मतलब ना बच्चों को समय दिया, नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा कर दिए, पेपर का लेवल अजीब कर दिया। अब हो सकता है कि उसमें बायोटेक वाले बच्चे बाजी मार जाएं, हो सकता है कि कुछ ऐसी वैसी चीजें हो जाए। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये अपनी बात पे कायम मतलब कायम रहते हैं, तब तो मुझे लगता है कि शायद इनको 500 फेलोशिप देना बहुत मतलब मिलेंगे ही नहीं, बच्चे नहीं मिलेंगे, मुझे ऐसा लग रहा है जिस तरीके से मुझे जितने भी फीडबैक्स मिले हैं, ठीक है। कोई भी बच्चों का स्कोर जो है, ऐसे बच्चे हमको बहुत मतलब गिने चुने उंगलियों पे नंबर काउंट करेंगे, वही बच्चे मिलेंगे जिनके 80 से 85 स्कोर भी गए होंगे, ठीक है। तो और 70 से 80 के बीच में भी बच्चे नहीं है, ये भी मैं आपको बता दूं। तो अगर ये अपनी बात को रेक्टिफाई करते हैं कि भैया ये सब वाला क्राइटेरिया छोड़ के एक नॉर्मल ये 500 बच्चों को अगर उठाने की कोशिश करते हैं कैटेगरी वाइज जो भी चीजें हैं, तो मुझे लगता है कि जो कट ऑफ नीचे जाएगी, जहां पर अब ये फिर परसेंटेज का मामला फॉलो नहीं होगा, तो मुझे लगता है कि जो यहाँ पे कट ऑफ बन सकती है या जितने नंबर पे आप अपने आप को सेफ महसूस कर सकते हैं, वो जो नंबर है वो मेरे अकॉर्डिंग जनरल कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं, और ये मैं मार्क्स के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, not percentage, ठीक है, याद रखिएगा ये परसेंटेज के अकॉर्डिंग नहीं है। अगर आपके 60 से 75 नंबर आ रहे हैं, यानी कि जो कट ऑफ इन्होंने एस सी एस टी के लिए बोली है, अगर 45% अगर आप इसमें स्कोर करते हैं, अगर ये 500 फेलोशिप देना चाहते हैं, तो मुझे लगता है कि जो कट ऑफ होगी वो आपको इनको अपना 50% वाला क्राइटेरिया इनको चेंज करना पड़ेगा, और जो कट ऑफ जाएगी वो आपकी 60 से 75 जाएगी। नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। और ईडब्ल्यूएस अगर ओबीसी कैटेगरी से अगर आप आते हैं तो अगर आप 55 नंबर से लेके 65 नंबर तक अगर आपके इस एग्जाम में बन रहे हैं आंसर की देखने के बाद, बाकी जब आपका स्कोर कार्ड आएगा तो आपको क्लियर पता चल जाएगा। तो मुझे लगता है कि आप इस एग्जाम में अपने आप को सेफ महसूस कर सकते हैं, जिस हिसाब से ये अनएक्सपेक्टेड एग्जाम हुआ है कि जहां पे हर टीचर से लेके स्टूडेंट जो है वो भी एक तरीके से कैसा पेपर इन्होंने कंडक्ट करा दिया, बना दिया कि मतलब उसमें सभी लोग शॉक्ड हैं, ठीक है, क्योंकि 2 घंटे के लायक ये पेपर था भी नहीं, जिस तरीके से आप 2 घंटे में 150 क्वेश्चन सॉल्व करा रहे हैं। और सेक्शन ए में जो बच्चे उलझे हैं भैया उनको तो मैं क्या ही कहूँ कि ऐसे ऐसे क्वेश्चंस, पैराग्राफ के क्वेश्चंस उन्होंने दिए थे कि भैया आपका आधा घंटा तो उसी में चला जाएगा अगर आपने गलती से किया, और डीमोटिवेट जो हो गए वो अलग से ही हो गए। बाकी जो क्वेश्चंस भी थे वो स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं थे, दिमाग लगाने पड़ रहे थे, जो आपके बायोलॉजी वाले पार्ट के क्वेश्चन थे, ठीक है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे जो कट ऑफ है वो आपकी वेरी करेगी, और मुझे लगता है कि अगर इस तरीके की चीजें वाकई में है, ठीक है, जितना मेरा नेटवर्क है उतने में मुझे जितना समझ में आया है, मुझे यही समझ में आया है कि बच्चों के नंबर ज्यादा नहीं आ रहे हैं, जिस हिसाब से ये 500 फेलोशिप भी फुलफिल नहीं कर पाएंगे अगर ये अपनी बात पे अडिग रहेंगे। तो अगर ये अपनी बात को तोड़ते हैं तो 60 से 75 नंबर अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं। अगर आप ओबीसी कैटेगरी में आते हैं तो 55 से 65 नंबर अगर आप ईडब्ल्यूएस एंड ओबीसी कैटेगरी में आते हैं तो अपने आप को सेफ मान सकते हैं। और एससी एसटी में भी आप लगभग उसी के 50, मान लो 50-50 नंबर भी अगर आप एससी एसटी कैटेगरी में ला रहे हैं तो आपकी सिलेक्शन हो सकती है।
ठीक है, तो ये मेरा प्रेडिक्शन था जो मुझे एनालिसिस किया, जो मुझे समझ में आया, जो मेरा अभी तक का एक्सपीरियंस था। आप इस बात से कितने सहमत हैं, असहमत हैं, मैं आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। और बाकी यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है कि जब मैं वीडियो बनाता हूँ तो उसके बाद बहुत सारे बच्चे ये भी बोलते हैं कि ए, सर कट ऑफ मतलब आ, क्या बोलते हैं कि ऐसे नहीं होगा, वैसा होगा, ये होगा, आप गलत सोच रहे हैं। तो मैं केवल अपने आप को सिद्ध करने के लिए मैं नहीं कट ऑफ बना रहा हूँ कि मुझे अपने आप को प्रूफ करना है कि मैं बहुत बड़ा तोप आदमी हूँ कि मैंने जो कट ऑफ का प्रेडिक्शन कर दिया वही पत्थर की लकीर है, इसमें चेंजिंग हो सकता है, बहुत सारे फैक्टर्स हैं। ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है, मुझे जो लगा उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। और उसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपके पास और भी एग्जाम है, जैसे फॉर एग्जांपल अभी आपका एनआईई का एग्जाम आने वाला है जिसमें सभी बच्चे को पास इक्वल अपॉर्चुनिटी है। आगे जाके आपके पास सीएसआईआर आएगा, फरवरी में आपको गेट देना है, तो आप इसमें ना उलझे रहे कि मान लो कि आपके 50 नंबर के आसपास आ रहे हैं और आप उम्मीद लगाए बैठे हुए हैं, तो आप वो उम्मीद छोड़ दीजिए। और जो ये वाला जो क्राइटेरिया है ना बेटा, ये भी आपका एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, क्या पता उनका मूड घूम गया और उन्होंने अगर अपने बुकलेट के अकॉर्डिंग दे दिया, और जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी दिखा के भी रखा है कि वो अपने 55% और 50% वाली बात को मानते हैं, तब तो अगर आपका 75 के नीचे तब तो आप तो भूल ही जाओ कि आपका सिलेक्शन होना है, बट फिर भी ये एक प्रोबेबिलिटी हो सकती है, ठीक है। तो मुझे लगता है कि अगर आप इस प्रोबेबिलिटी में आ रहे हैं तो भी आप अपनी आगे की पढ़ाई जारी रखिए जब तक इस एग्जाम का आपके पास फाइनल रिजल्ट क्वालिफाइड लिखकर ना आ जाए, क्योंकि इसमें बहुत इफ और बट है, ठीक है, जिसका जो पहली बार एग्जाम इस तरीके से कंडक्ट हुआ है वो कैसे स्कोर कार्ड रिलीज करते हैं, परसेंटाइल में करते हैं, नंबर में करते हैं, कैसे क्वालिफाई कराते हैं, ये पर्टिकुलर ये जब इनका फाइनल रिजल्ट आएगा तभी क्लियर होगा। तो मुझे लगता है कि मैंने अपनी सारी बातें यहाँ पे अच्छे तरीके से आपके सामने प्रस्तुत कर दी है, आपको ये बातें समझ में भी आई होगी। बाकी कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं कि आप इस बात से कितने सहमत हैं, असहमत हैं, ठीक है। बाकी हम फर्दर अपनी तैयारी जारी रखेंगे। इस प्लेटफॉर्म से अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो भी कंटेंट्स अवेलेबल हैं। मैं जैसा मेरा बात रहता है कि बायोलॉजी कहीं नहीं बदलती है, चाहे आप किसी भी एग्जाम को देने जाएं, ठीक है। और क्वेश्चन पेपर के आप सोल्यूशन के वीडियो में भी आप देख सकते हैं किस तरीके से हमारे पढ़ाए हुए क्वेश्चन जो थे वो आपके हिट किए हैं। बाकी फर्दर भी हम अपनी तैयारी जारी रखेंगे सीएसआईआर के लिए, आईसीएमआर, नेक्स्ट डीबीटी के लिए, तो आप तैयारी कर सकते हैं। बाकी ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये सारी चीजें अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.